यस गाइस, फाइनली आप देख सकते हो आपका बोर्ड एग्जाम इंग्लिश का पेपर बहुत ही वायरल चल रहा है। यस गाइस, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सभी का बोर्ड एग्जाम इंग्लिश का पेपर, जो कि बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। यस गाइस, पूरा पेपर इन डेप्थ हम देख लेंगे, विद आंसर देखेंगे। और हाँ गाइस, इतना ही नहीं, आपको यहाँ पर क्वेश्चन पेपर के साथ साथ जो आप सभी के आंसर पीडीएफ होते हैं, क्वेश्चन पेपर के साथ साथ आंसर पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो वीडियो पूरा वॉच करिएगा। और हाँ, यह पीडीएफ आप किस प्रकार डाउनलोड कर, कर सकते हो एंड इसके बाद जो आंसर पीडीएफ रहने वाला है वो भी आपको किस प्रकार डाउनलोड कर लेना है। यस गाइस, बहुत ही वायरल पेपर जा रहा है। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर आंसर पीडीएफ भी दिखा देता हूँ। आप देख सकते हो उसी पेपर का यहाँ पर बोर्ड एग्जाम 2024 आंसर पीडीएफ है, जो कि पेपर बहुत ही इंपॉर्टेंट आप सभी के लिए रहने वाला है। आप देख सकते हो विथ आंसर यहाँ पर एक पीडीएफ बनाया गया है, जिससे आपको यहाँ पर स्टडी करने में और पेपर देखने में आंसर रटने के लिए बहुत ही ईजी जाए। यस गाइस, दोनों पीडीएफ आपको किस प्रकार डाउनलोड करना है वीडियो के अंदर बताया जाएगा। सबसे पहले इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट यहाँ पर जो सेक्शन है, जो क्वेश्चन है वो कवर अप कर लेते हैं। यस गाइस, तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। उससे पहले अगर चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। और हाँ, साथ में आपको बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि इंग्लिश के साथ साथ अदर पेपर भी आपके यहाँ पर आउट हो जाते हैं या फिर वायरल हो जाते हैं, तो सबसे पहले आपको इसी चैनल के माध्यम से प्रोवाइड होते रहेंगे। यस गाइस, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। और हाँ, यह पीडीएफ आपको अगर चाहिए तो आपको अभी यहाँ पर व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन करना है, जो कि गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों यहाँ पर ओवरऑल व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन कर चुके हैं, तो आपको भी व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन करना है और साथ में आपको टेलीग्राम ग्रुप पर ही जुड़ना है। तो आपको अगर पीडीएफ कहीं से भी नहीं मिले तो आपको वहाँ पर पीडीएफ मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो जैसे कि आप देख सकते हो इसी टाइप आपको एक ओवरऑल फर्स्ट पेज देखने को मिलेगा, जो कि आपको यहाँ पर इंग्लिश करके मिलेगा। देन वन आपको मैक्सिमम मार्क्स यहाँ पर 80 रहते हैं और टाइमिंग आपको लगभग 3 आवर होता है। और जो यहाँ पर बोर्ड ऑफिशियल पेपर होता है उसके भी लगभग 15 से 18 पेज यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं, कम ज़्यादा हो जाते हैं। बट आप देख सकते हो फर्स्ट यहाँ पर एक्टिविटी शीट बहुत ही इंपॉर्टेंट पेपर है। सबसे पहले तो आपको थोड़ी स्पीड बढ़ानी हो तो आप स्पीड बढ़ाइए, बट पूरा वीडियो देखिएगा, तभी आपको पता चल जाएगा कि पेपर आपको किस प्रकार लिखना है, क्या कुछ मिस्टेक्स आपको नहीं करना है, साथ में आपको आउट ऑफ मार्क्स किस प्रकार लेना है और किस प्रकार पेपर को सॉल्व करना है। बहुत सारे स्टूडेंट एक गलती कर देते हैं कि पेपर स्टार्ट कर देते हैं राइटिंग स्किल से। अगर आप राइटिंग स्किल से स्टार्ट कर रहे हो बट आपका स्पीड ज़्यादा होना चाहिए और आपको पता होना चाहिए कि हाँ मुझे अदर पेपर भी पूरा सॉल्व करना है। विद टाइमिंग आपने बोर्ड एग्जाम से पहले कुछ पेपर अगर ऐसे लगा है तो आप वह रिस्क ले सकते हो, नहीं तो आप राइटिंग स्किल लिखेंगे। अभी आप देखिए, आप और एक मैं बोलूँगा मीडियम टाइप स्टूडेंट, ठीक है, तो किसी को भी राइटिंग स्किल लिखना आता है इजीली, वो राइटिंग स्किल का पूरा पार्ट या फिर सब कुछ जो क्वेश्चन होते हैं वो सॉल्व करते हैं, बट उनका ज़्यादा से ज़्यादा टाइम इस राइटिंग स्किल में बर्बाद हो जाता है। और राइटिंग स्किल के बाद भी आपको ध्यान में रखना होता है कि मुझे अदर पेपर अदर पार्ट जो है seen passage, unseen passage, poetry, सब कुछ सॉल्व करना है, तो इसके लिए ज़्यादा टाइम लगता है राइटिंग स्किल से। तो अगर आप राइटिंग स्किल में ज़्यादा समय बर्बाद करेंगे तो आप यह जो है अच्छी तरह से जो पैसेज होते हैं उसके आंसर आप नहीं निकाल पाएंगे, मतलब आप टोटल यहाँ पर ओवरऑल नहीं इतना ध्यान दे पाओगे और जो क्वेश्चन होते हैं उनके आंसर आप नहीं सर्च कर पाएंगे। तो मैं तो आपको यही सजेस्ट करूंगा, पेपर आते ही आपको सबसे पहले इंस्ट्रक्शन पढ़ लेना है। जैसे आप इंस्ट्रक्शन पढ़ लेते हो उसके बाद तुरंत आपको एक्टिविटी शीट यानी सेक्शन नंबर वन आपका जो लैंग्वेज स्टडी है उसका आप स्टार्ट कर दीजिए। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्वेश्चन है, जो पैसेजेस है वो सब कुछ मैं आपको टिक मार्क करके दूंगा। साथ में पेपर पूरा देखिए, क्योंकि राइटिंग स्किल का जो पार्ट है और जो वहाँ पर टॉपिक आपको पूछे गए हैं वह भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्योंकि आपको आउट ऑफ मार्क्स तभी मिलेंगे जब आप पूरा पेपर एनालिसिस करेंगे, पूरा पेपर का आपको आंसर पता होगा। और साथ में आपको मैंने बताया है जैसे आपको यहाँ पर एक्टिविटी शीट है उसी प्रकार मैं आपको क्वेश्चन शीट भी प्रोवाइड कर दूंगा। तो चलिए सबसे पहले आपको देखिए यहाँ पर हर बार और हर पेपर में आपको डू एज डायरेक्टेड देखने को मिलता है। अटेम्प्ट एनी फोर सबसे पहले आपको क्वेश्चन नंबर वन ए इसी पैटर्न में आता है। सबसे पहले डू एज डायरेक्टेड, मैंने आपको कहा है डायरेक्ट एंड डायरेक्ट पे ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करिए। आप देखिए डू एज डायरेक्टेड में आपको चार चार से पाँच एक्टिविटी, ठीक है। ओवरऑल टोटल मैं आपको बता दूं कितने एक्टिविटी है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्वेश्चन नंबर वन में सिक्स एक्टिविटी है, ठीक है। पेपर पूरा देखिए, थोड़ी स्पीड बढ़ा के देखिए, बट पूरा देखिए। बार बार मैं इसी प्रकार आपको बता रहा हूँ क्योंकि पेपर इंपॉर्टेंट है। अब देखिए complete the word by using the correct letter, बस आपको कुछ यहाँ पर लेटर पुट करना है। uh, मैं बोलूँगा सिंपल से सिंपल स्टूडेंट भी यहाँ पर uh, यह एक्टिविटी सॉल्व कर सकता है। तो आप देखिए then put the word in alphabetical order, आपको अल्फाबेटिकल ऑर्डर यहाँ पर पुट करना है, वह भी आप इजीली कर सकते हो, ठीक है। देन वन देखिए पंक्चुएट द फॉलोइंग, अब आपको यहाँ पर पंक्चुएट मतलब कुछ यहाँ पर आपको कॉमा टाइप आएगा, क्वेश्चन मार्क आएगा, ओवरऑल एक्सक्लेमेटरी यानी कि आपको यहाँ पर आएगा। तो आपको यहाँ पर ओवरऑल इसी टाइप सॉल्व करना है, ठीक है। डोंट वरी, मैं ओनली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के आंसर आपको बताऊंगा। यह सभी आंसर पीडीएफ में आपको लिखा हुआ मिल जाएगा, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं जो कि शॉर्ट वीडियो यानी कि ज़्यादा बड़ा अगर वीडियो हो गया तो देखना पसंद नहीं करते। मैं इन इन शॉर्ट में आपको बताने की कोशिश करूंगा और आंसर पीडीएफ तो आपके पास है, सो डोंट वरी, ठीक है। आप आंसर देख लेना। अब देखिए make four new meaningful word, minimum three letter आपको बनाने है using the alphabet from the following word. और हाँ, आपको पता है पेपर के आंसर देखने से इंपॉर्टेंट है पेपर को समझना, paper pattern क्या है, पेपर किस टाइप आता है और आपको किस टाइप लिखना होता है, यह समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, जो काम अभी हम कर रहे हैं, सो डोंट वरी। देन वन देखिए आपको ओनली फॉलोइंग वर्ड दे रखे हैं जिससे आपको मिनिमम थ्री लेटर बनाने हैं, but using the alpha alphabets from the given and following word, बस यही वर्ड का इस्तेमाल करते हुए आपको बनाना है। कोई भी तीन तीन से चार वर्ड आप इजीली बना सकते हो। देन वन देखिए write the record sorry write the related word as shown in the figure. अब देखिए राइट द रिलेटेड वर्ड, आपको वॉर से रिलेटेड वर्ड आपको सिंपली यहाँ पर लिख देना है। यस, आप वॉर से रिलेटेड कुछ भी वर्ड यहाँ पर लिख सकते हो। ज़्यादा टाइम इसमें आप मत लीजिएगा क्योंकि वन वन मार्क्स के लिए एक्टिविटी है और आपको पता है कि आपको फास्ट पेपर सॉल्व करना है। देन वन देखिए complete the word chain verb of verb add four word, आपको पढ़ने की जरूरत नहीं, डायरेक्टली आपको समझ में आ जाएगा। पुश है, पुश के बाद एच एच से एक कुछ भी वर्ड बना दिया, उसके बाद जैसे आपको पीछे पीछे का वर्ड लेना है और पूरा यहाँ पर जो है जो एक्टिविटी है वह फुलफिल कर देना है। अब देखिए डू एज डायरेक्टेड, हर पेपर में आपको direct indirect, active voice, passive voice, question tag, a and the का उपयोग, ये सब कुछ आने वाला है। तो आप यह ग्रामेटिकल जो पार्ट है वो पढ़ के जाइएगा, ठीक है। अब देखिए do as directed, yes guys paper बहुत इंपॉर्टेंट, मैं आपको हर बार यही बता रहा हूँ, ठीक है। देखिए attempt any one, make meaningful sentence by using the given phrases. आपको एक यहाँ पर फ्रेजेस दिया है हुआ है, उसके रिगार्डेड आपको कुछ नहीं, यहाँ पर ओनली मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना है, आप कुछ भी बना सकते हो। A part of parcel and then my father sold his car.
अटेम्प्ट एनी वन, आप देखिए दो में से एक आपको अटेम्प्ट करना है, सिंपल है कुछ नहीं। यहाँ पर वर्ड फॉर्म, वर्ड फॉर्मेशन करना है, एड प्रीफिक्स और सफिक्स। आपको पता है प्रीफिक्स सफिक्स किस टाइप लगाना होता है, कब लगाना होता है, तो आपको प्रीफिक्स सफिक्स लगा के दोनों वर्ड्स खलास करने हैं, खत्म करने हैं। अब देखिए आप क्या है वर्ड फॉर्मेशन, सबसे पहले आपको प्रीफिक्स बोला है और सफिक्स बोला है, दो में से कुछ भी आप लगा के इन दोनों वर्ड्स को आप कंप्लीट कर सकते हो। उसके बाद देखिए आपको यहाँ पर बताया गया है make a meaningful sentence using any one of the following word. आपको मीनिंगफुल सेंटेंस तैयार करना है जिस टाइप यह एक्टिविटी आई थी उसी प्रकार, ठीक है। बाद में आते हैं यहाँ पर टेक्सुअल पैसेज। अब आपका सेक्शन वन में आपको कोई भी डिफिकल्टी नहीं आई होंगी, आउट ऑफ मार्क्स आपको इजीली मिल सकते हैं, साथ में आपको आंसर पीडीएफ भी मिल जाएगा, सो डोंट वरी। उसके बाद देखिए सेक्शन टू टेक्सुअल पैसेज है गाइस, इंपॉर्टेंट है। आपको टेक्सुअल पैसेज में थोड़ी आप गलती कर सकते हो, बट आपको गलती किस प्रकार सुधारना मैं अभी आपको बोल देता हूँ। सबसे पहले देखिए मार्क्स टेन, यानी कि लगभग टेन मार्क्स के लिए आपको टेक्सुअल पैसेज आएगा। उसमें से देखिए क्वेश्चन नंबर टू ए में read the passage and do the activities, आपको सिंपली पढ़ लेना है, कंप्लीट द टेबल. अब देखिए आपको यहाँ पर एक पैराग्राफ मिलेगा, पैराग्राफ देखते ही यस गाइस नींद तो उड़ने वाली है, मतलब बहुत बड़ा पैराग्राफ है, इतना पैराग्राफ पढ़ना और समझना बहुत कठिन है, मैं समझ सकता हूँ। बट आप देखिए सबसे पहले आपको पैराग्राफ छोड़ देना है, बिल्कुल इस पर ध्यान मत दीजिए, ठीक है, बिल्कुल ध्यान मत दीजिए। मैं तो आपको यही कहूँगा, आपको एक मैं बेस्ट ट्रिक बताता हूँ। सबसे पहले फटाफट से क्वेश्चन पढ़ लीजिए, फटाफट से बिल्कुल। क्या दिया है, कंप्लीट द टेबल, आपको दिया है ईयर एंड इवेंट, ओके आपको पता है ईयर दिया है, इवेंट दिया है, बट आपको बस पढ़ना है, पढ़ लिया। उसके बाद आइए ए टू, ए टू क्या दिया है भाई, false true and false, okay true और फॉल्स आपने देख लिया। देन वन आपने देख लिया हु एम आई. उसके बाद देख लिया आपने ए फोर में क्या है भाई साहब, ए फोर में है आपको कुछ यहाँ पर underline the subordinate clause and state its type. उसके बाद choose the correct option to turn it into the complex sentence. उसके बाद ए फाइव में what do you learn from the example of Mary Kom. बस आपको समझ में आ गया कुछ नहीं, मैरी कॉम रिलेटेड एक आपको पैसेज दिया है, ठीक है। तो मैरी कॉम रिलेटेड एक पैसेज है और उसके रिगार्डेड आपको ओवरऑल एक्टिविटी सॉल्व करना है। आपको पता है क्या कुछ एक्टिविटी है, आपने पूरी एक्टिविटी पढ़ ली, ट्रू और फॉल्स भी आपने पढ़ लिया, क्या कुछ है तो यह भी पढ़ना है आपको। ऐसे नहीं कि आपको ओनली एक्टिविटी पढ़ना है कि आपको क्या करना है, कि आपको सही गलत चूज़ करना है या फिर आपको हु एम आई यह लिखना है, आपको पूरा एक्टिविटी पढ़ लेना है। एक्टिविटी पढ़ते ही वो एक्टिविटी आपके दिमाग में छप जाएगी। रियली गाइज आप एक बार यही पैसेज पकड़िए, मैं आपको एक आंसर पीडीएफ जो देने वाला हूँ ना इसका, तो उससे पहले आप यही जो पैसेज है मैंने जैसे कहा है वैसे करके देखिए। आप देखिए कि आपने यह पढ़ते ही आपके दिमाग में छप जाएगा। अब आप स्टार्ट करिए सभी एक्टिविटी पढ़ने के बाद यह पैराग्राफ, यह पैसेज आप पढ़ने की कोशिश करिए। There had to be one successful story if Indians were to survive in uh, sports, and we have that story now. Enough has been said about this great warrior who conquered the world. This warrior uh, is none other than Mary uh, Mary Kom. The uh, कुछ नाम लिखे हुए यहाँ पर। She is uh, fame as a five times world boxing. बस आपको जैसे आपने एक्टिविटी पढ़ ली और आपको जैसे आंसर दिखने स्टार्ट हो गया, आपको सिंपली इस पर पेंसिल से या फिर पेन से आपको थोड़ा सा यहाँ पर टिक मार्क कर लेना है। सबसे पहले ऊपर इंस्ट्रक्शन पढ़िए, पेंसिल यूज़ कर सकते हैं क्या, पेन यूज़ कर सकते हैं क्या, आप अंडरलाइन कर सकते हो क्या, तो यानी कि आप थोड़ी थोड़ी तो अंडरलाइन कर सकते हो। जो भी आपको आंसर मिले आपने बस ऐसी अंडरलाइन कर रखनी है। और उसके बाद आपने पूरा पैसेज एक बार पढ़ लिया, समझ में नहीं आया तो दो बार पढ़ लिया और फटाक से यहाँ पर अपने आंसर लिख दिए। यस गाइज, फटाफट से आपको पूरी एक्टिविटी सॉल्व कर देनी है। और आप देखिए A five activity most important word मैं आपको बोलने जा रहा हूँ कि आप देखिए ए फाइव एक्टिविटी जो होती है, what do you learn from the example of Mary Kom. अगर आपको लिखना नहीं आता, ओवरऑल आपको नहीं समझ में आ रहा है, बट आप मैरी कॉम रिलेटेड कुछ ना कुछ इस पैसेज में से लिख सकते हो। जिधर भी मैरी कॉम दिख गया भाई साहब, कुछ ना कुछ तो लिखना ही है, तो आपको दो में से एक मार्क्स मिल जाएंगे। अगर प्रॉपरली लिख दिया तो आउट ऑफ मार्क्स मिल जाएंगे। सो डोंट वरी, आपको पूरा लिखना है। और ए फाइव एक्टिविटी किसी भी सेक्शन की आपको नहीं छोड़नी। ए फाइव एक्टिविटी मतलब आपका एक से दो मार्क्स समझ के चलिए, अगर आपको लिखना नहीं आता तो भी आप पैराग्राफ का कुछ भी उठा के रख दीजिए। अब देखिए question two B, read the passage and do the activities, ठीक है। यस गाइस, मैं यानी कि अभी राइटिंग स्किल पे जाएंगे या जो क्वेश्चन टू है देखने के बाद, क्योंकि मेन वही होता है, ठीक है। तो मैं आपको इन शॉर्ट में बताऊंगा, आपको आंसर वाला पीडीएफ मिलने वाला है। अब देखिए read the passage and and the activity, जैसे मैंने कहा है पैसेज का कोई भी पैसेज आपको आए, सबसे पहले आपको पैसेज की तरफ ध्यान नहीं देना है, सबसे पहले activity. First, what does Swami hate, then one what does the story unfold, what do kids want, what does Swami want to do. Then one A two में देखिए, सॉरी बी टू में देखिए, बी टू में आपको मैजिक ऑफ आर के नारायणा, उसके रिलेटेड आपको कुछ वर्ड्स यहाँ पर लिखने हैं, चार ही वर्ड्स है। देन वन आपको यहाँ पर pick out the meaningful words from the grid with the help of the clues, कुछ क्लूज बताए गए आपको, clues across, clues down, across वाला डाउन वाला आप चेकआउट कर लीजिएगा, तो आपको कुछ वर्ड्स यहाँ पर ओवरऑल यानी कि इसमें से आपको सर्च करना होता है। तो पॉइंट ऑफ व्यू, देन वन आपको डाउन में देखिए इन अ प्लीजिंग मैनर और डिस्टर्बेंस, तो आपको यहाँ पर उसके रिगार्डेड यानी कि सर्च करना होता है। Match the sentence with their question tag, question tag का आपको यहाँ पर मैच करना है, ईजी है। देन वन आप इस पर मत ध्यान दीजिए, ये जो अभी इस पर आपको इस पर मत ध्यान दीजिए, आपको पीडीएफ मिलने वाला है, उसी पे ओवरऑल आप चेक कर दीजिएगा। अब देखिए बी फाइव मैंने आपको बोला है किसी को नहीं छोड़ना, write the three to four lines about the any book of have read. आपने कोई भी बुक पढ़ी है, आप सोचने मत जाना कि हाँ भाई मैंने ये पढ़ी थी या फिर पढ़ी नहीं है तो मैंने कोई बुक पढ़ी नहीं, बस आपको सिंपली एक बुक आपने पढ़ी थी, कोई भी नाम टाइटल लिख दो और उसके रिगार्डिंग दो थ्री यानी कि टू टू थ्री लाइन लिख दो कि अच्छी थी बुरी थी, बस यही हो गया आपका यहाँ पर सेकंड जो यहाँ पर आपको पैराग्राफ मिला है वह। अब देखिए आपको यहाँ पर सब कुछ एक्टिविटी पढ़ने के बाद यह पढ़ना है और यह आपको टिक मार्क करते जाना है, ईजी है। तो आपको आंसर शीट मिलने वाली है, उस पर भी आप एक बार चेकआउट कर लीजिएगा। देन वन सेक्शन थ्री जो है पोइट्री का, अब आपको इससे थोड़ा अभी तो आपको वही सॉल्व करना है जब आपके पास पेपर होगा, बोर्ड का ऑफिशियल पेपर होगा, आप उस समय पोइट्री सबसे पहले सॉल्व करेंगे, उसके बाद आपको नॉन टेक्सुअल पैसेज मिलता है वो सॉल्व करेंगे, उसके बाद आप सॉल्व करेंगे राइटिंग स्किल, सबसे पीछे यहाँ पर राइटिंग स्किल आपको सॉल्व करना है। अब सबसे पहले हम राइटिंग स्किल यहाँ पर मैं आपको समझा देता हूँ जो इंपॉर्टेंट है, फिर हम जाएंगे पोइट्री और अनसीन पैसेज के ऊपर। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन फाइव ए में read the following advertisement and do the activities. आपको सबसे पहले आता है लेटर लेटर राइटिंग, एक इनफॉर्मल लेटर एक फॉर्मल लेटर वही होता है, बस आपको बिल्कुल मत घबराना है और यहाँ पर आपको यहाँ पर ओवरऑल फॉर्मल और इनफॉर्मल लेटर पढ़ लेना है। आपने इनफॉर्मल लेटर पढ़ा, किसको लिखना है, आ, आपके ब्रदर को लिखना है, आपके फ्रेंड को लिखना है, इन शॉर्ट में सभी इनफॉर्मल लेटर को प्रायोरिटी देते हैं। उसके बाद देखिए फॉर्मल लेटर, इतना बड़ा कौन पढ़ेगा भाई साहब, बस हम लिख देते हैं इनफॉर्मल लेटर। तो बस आपको यहाँ पर कुछ पॉइंट मिलते हैं, वो पॉइंट भी आपको पढ़ लेना है और उसके रिगार्डेड इनफॉर्मल लेटर किसी को भी लिख देना है, फ्रेंड, योर ब्रदर, ये सब कुछ इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिल जाती है, पढ़ लेना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर कुछ आपको डायलॉग राइटिंग, क्वेश्चन फाइव भी हर बार डायलॉग राइटिंग आता है, इस पेपर में भी आएगा डायलॉग राइटिंग, स्पीच राइटिंग भी आएगा। तो आपको एक एक बार यहाँ पर एक आपको एनालिसिस करना है कि हाँ भाई इस टाइप आता है और मुझे कैसे लिखना पड़ेगा। तो आप देखिए डायलॉग राइटिंग में prepare a dialogue from the jumbled sentence और कंप्लीट द फॉलोइंग डायलॉग. आपको और में लिखा है, और में लिखा है, आपको एक तो स्पीच करना है, एक तो डायलॉग राइटिंग करना है। तो ईजी है डायलॉग राइटिंग, डायलॉग राइटिंग आप कर सकते हो ईजिली, आप वही एक्टिविटी सॉल्व करिएगा तो अच्छा रहेगा, टाइम भी आपका ज़्यादा बर्बाद नहीं होगा और सिंपली आप कुछ भी यहाँ पर डायलॉग लिख सकते हो। उसके बाद है write a dialogue on the given theme.
आपको कुछ थीम यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, इसे पढ़ लीजिए। जैसे कि यहाँ पर आप देखिए, Miss Reena want to apply for a scholarship from British Council Mumbai, she meets Mister Tom, scholarship officer, develop और डायलॉग बिटवीन देम। आपको इन दोनों में ओवरऑल डायलॉग कैसे उनके आ, क्या कुछ वह बातचीत करते हैं उसके रिगार्डिंग आपको थोड़ा सा सोच समझ के यहाँ पर आ, कुछ डायलॉग लिख देना है, बस इतना ही करना है। और आपको बी टू एक्टिविटी में स्पीच राइटिंग आता है। अब देखिए आपको और में लिखा है, हर बार अगर आपको और में डायलॉग राइटिंग मिले तो ये चांस आपको नहीं छोड़ना है, ठीक है, इसको आपको पूरा करना है। डायलॉग राइटिंग ही मैं तो वही कहूँगा, आप डायलॉग राइटिंग लिख दीजिए, क्योंकि अब देखिए डायलॉग राइटिंग में आपका मार्क्स कटना मतलब बिल्कुल असंभव है। ओवरऑल अगर आपने कोई, मैं बोलूँगा ओवरऑल मिस्टेक की है किसमें, अगर आपने स्पेलिंग मिस्टेक की है तो ही आपके मार्क्स कटेंगे, नहीं तो कुछ भी आप बोल सकते हो, कुछ भी यहाँ पर डायलॉग आप बोल सकते हो तो उसमें आपके मार्क्स नहीं कटेंगे। तो आप यही करिए कि आप डायलॉग राइटिंग लिख के आ जाइए। उसके बाद देखिए आपको स्पीच राइटिंग यहाँ पर बोला गया है और में, तो और में आप स्पीच राइटिंग रिगार्डेड आप देख सकते हो, कुछ आपको यहाँ पर बताया गया है वह भी आप देख सकते हो, बट मैं तो कहूँगा आप वही डायलॉग राइटिंग लिख के आइए। क्वेश्चन नंबर सिक्स से बहुत इंपॉर्टेंट, आप देखिए इसमें बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, कुछ ना कुछ गड़बड़ कर देते हैं, बट आपको गड़बड़ नहीं करना, आपको ध्यान से पढ़ना है। क्या कुछ दिया है, non verbal to verbal and verbal to non verbal. अब आपको सबसे पहले तो ये देखना है कि भाई साहब non verb sorry verbal to non verbal, verbal to non verbal में आपको पैसेज दे रखे हैं क्या, कुछ आपको यहाँ पर बॉक्स, टेबुलर फॉर्मेट या फिर ट्री डायग्राम, पाई चार्ट कुछ आपको दे रखा है क्या, यस दे रखा है। तो भाई यह क्वेश्चन होता है easy, verbal to non verbal. बस आपको डूज एंड डोंट्स यहाँ पर दे रखे हैं, यानी कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। तो बस आपको सिंपली यहाँ पर पैसेज पढ़ लेना है, और पैसेज भी बहुत छोटा होता है, बस बहुत छोटा होता है। आपको यहाँ यहाँ पर ही पढ़ने के बाद पता चल जाएगा। कीप द प्लेस क्लीन, आपको प्लेस क्लीन रखना है। Don't spit on the walls, यानी कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है यहाँ आपको मिलेंगे। तो आप यहाँ पर देखिए कौन कौन से वर्ड आते हैं, कौन कौन से स्टेटमेंट आते हैं, तो आपको इसमें लिखना होता है पॉजिटिव, इसमें लिखना होता है निगेटिव, जो आपको नहीं करना। तो बस ये सिंपली आप लिख के आइए। और हाँ, बोर्ड एग्जाम पेपर में आपको ओवरऑल सिंपल एंड ईजी ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप बिल्कुल मत घबराइए। बट आपको यह क्वेश्चन आते ही आपको यहाँ पर ए टू पढ़ना है और ए टू में आपको क्या पूछा गया है वह आपको लिख के आना है टेबुलर फॉर्मेट में। देन देखिए यहाँ पर एक्सपांड द थीम, यह बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखिए question six B B one report writing. और हाँ, आपको मैं बता दूँ पूरे यूट्यूब चैनल पर, देखिए पूरे यूट्यूब चैनल पर आपको कोई भी इस टाइप पेपर नहीं देगा, और पेपर तो देगा, मॉडल पेपर देगा, और साथ में मॉडल पेपर के साथ साथ आंसर पीडीएफ भी नहीं मिलेगा। मैं तो आपको यहाँ पर पूरा पेपर एनालिसिस करवा रहा हूँ। पेपर एनालिसिस करने के बाद आपको ओवरऑल पेपर का आंसर भी दे रहा हूँ, आंसर भरा पीडीएफ भी दे रहा हूँ, मतलब क्वेश्चन शीट के साथ साथ आंसर शीट भी दे रहा हूँ। मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, और हाँ, वीडियो कैसे लगे मुझे कमेंट में ज़रूर कहिएगा, और आपके फ्रेंड्स तक वीडियो पहुँचाइएगा ताकि बोर्ड एग्जाम 2024 में उनको भी आउट ऑफ मार्क्स मिल सके, ठीक है। तो देखिए question number six B expand the theme, आपको दो में से एक यहाँ पर लिख के आना है। सबसे पहले report writing and story development, आपने देखी होगी कि आपको रिपोर्ट राइटिंग कैसे करनी होती है और स्टोरी डेवलपमेंट। अब देखिए develop the following new headline into a complex news having headline, deadline, introduction and main body. कुछ आपको यहाँ पर थीम दे रखी होती है, आपको रिपोर्ट राइटिंग करना होता है। अब रिपोर्ट राइटिंग में क्या कुछ पॉइंट आते हैं, आपका प्लेस, आपका टाइमिंग, डेट, वो सब कुछ आपको एक बार देख लेना है, ठीक है। वो आंसर पीडीएफ में आपको मिल जाएगा, सो डोंट वरी। उसके बाद देखिए स्टोरी डेवलपमेंट।
Given below is the beginning of a story complete in about hundred words. अब एक गलती करते ही है स्टूडेंट, कंप्लीट अबाउट हंड्रेड वर्ड। भाई साहब आपको ओनली हंड्रेड वर्ड का है तो क्यों आप तीन से चार पेज लिख रहे हो, क्यों आप मतलब टाइम आपका बर्बाद कर रहे हो, ठीक है। तो आपको हंड्रेड वर्ड्स में लगभग कितने पेज बनेंगे आप ही मुझे बताइए, ज़्यादा पेज मत लिखिएगा, ठीक है। आप देखिए यहाँ पर आपको कुछ यहाँ पर ओवरऑल वन टू टू लाइन्स दे रखे हैं, उसमें आपको स्टोरी यहाँ पर जो बिगिनिंग है स्टोरी की वो समझ लेनी है। उसके बाद कुछ भी अपने मन से लिख देना है कि क्या कुछ होता है आगे, कुछ भी हो कोई दिक्कत नहीं, बस आपको लिखते रहना है। वो कोई चेक नहीं करेगा कि आपने क्या लिखा है, आगे स्टोरी किस टाइप लिखी है, आपका माइंड कैसे होता है, माइंड सेट क्या है आपका, किस टाइप ऑफ स्टोरी, कुछ नहीं देखेगा, बट आपने लिखा है बस वही देखेगा, मार्क्स दे देगा, यानी कि आपको नीट एंड क्लीन लिख के आना है। उसके बाद देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपका सेक्शन सिक्स रहता है, skill development. Yes, skill development. अब देखिए कुछ कुछ पेपर में आपको अलग अलग देखने को मिलेगा, जैसे कि इस बार देखिए स्किल डेवलपमेंट इस पेपर में आपको पूछा गया है कि ट्रांसलेशन करना है आपको, और ट्रांसलेशन में भी आपको कुछ भी नहीं, यहाँ पर लगभग छः वर्ड्स यानी कि टोटल सिक्स वर्ड्स आपको दे रखे हैं और सिक्स में से आपको अटेम्प्ट यानी फोर ही करना है। अगर पूरे आते तो पूरे कर दीजिए, डोंट वरी। अब देखिए ईजी आएंगे, अगर आपको वर्ड आएंगे तो ईजी आएंगे, जैसे कि यानी कि सबसे पहले आपको दिया है nutrition, lovely, poverty, frozen, grateful and कुछ एफ ओ ई करके है, ठीक है। तो आप देखिए लगभग आपको पाँच तो ईजिली आ जाएंगे, पढ़ते ही आ जाएंगे। थोड़ा एक तो यहाँ पर थोड़ा डिफरेंट या फिर हार्ड टाइप पूछा जाएगा, बट आपको लगभग चार पूछे तो पाँच तो आपको सिंपल मिल जाएंगे और चार तो ऐसे मिलेंगे आप इजीली लिख सकते हैं। Nutrition, lovely, poverty, frozen and grateful, आप तो यहाँ पर इजीली चार तो कुछ भी लिख के आओगे, जैसे कि ग्रेटफुल महान, न्यूट्रिशन मतलब आप डेली न्यूट्रिशन जो लेते हैं न्यूट्रिशन, लवली, लवली मतलब आप कुछ भी लिख सकते हो, प्रियफुल अच्छा, देन वन पावर्टी मतलब आपको पता है गरीबी, दारिद्र्य, ठीक है, यह सब कुछ आप लिख सकते हो, जो आपको आंसर पीडीएफ में मिल जाएगा। देखिए translate the following sentence into your medium of instruction, attempt any two. जैसे मैंने कहा है आपको लगभग चार दिए जाएंगे तो उसमें से दो पूछेंगे, तो आप देखिए attempt any two, two marks के लिए आपको सिंपली आएगा। तो आप देखिए कुछ भी आप यहाँ पर ओवरऑल सिर्फ आपको यहाँ पर ट्रांसलेट करना है, ठीक है। तो आप देखिए do not speak loudly while talking to someone on on a phone, we saw bare trees, what a hot summer this is, are you ready to take up the new job. Easy है, आप यहाँ पर कोई भी टू अटेम्प्ट कर लीजिएगा। Translate the following proverb into your medium of instruction, attempt any one, बस एक मार्क्स के लिए एक लिखना है और वह भी ईजी आता है, जैसे कि आप देख सकते हो haste makes waste, the early bird catches the worm. Easy है, आपको पता ही होगा, सो डोंट वरी। अब आते हैं यहाँ पर इन शॉर्ट में फटाफट से यहाँ पर देख लेते हैं एक नॉन टेक्सुअल पैसेज जो इंपॉर्टेंट होता है और एक पोएट्री। आपको स्टार्टिंग में सब कुछ पोएट्री और नॉन टेक्सुअल पैसेज करना है, ठीक है, न कि आप सबसे पहले राइटिंग स्किल लेके बैठ जाओ, ठीक है। थोड़ा वीडियो बड़ा होगा बट आपको क्लियर कट पूरा पेपर समझ में आने वाला है, ठीक है। उसके बाद देखिए क्वेश्चन थ्री में read the poem and do the activity. आपको सिंपल एक्टिविटी यहाँ पर पोएट्री के ऊपर आती है, जैसे कि क्वेश्चन नंबर मैंने आपको बोला यहाँ पर सबसे पहले एक्टिविटी इन शॉर्ट में आप देख लीजिएगा कि क्या कुछ पेपर में पूछा है, फिर यहाँ पर बढ़िए आप कुछ भी हो, पैसेज हो, आपको पोएम हो, कुछ भी दिया हो, बट आपको एक्टिविटी पढ़ लेनी है। तो यहाँ पर पूछा गया ए वन में who twist the truth what, तो आपको सब कुछ पढ़ लेना है। कंप्लीट द वे आपके आपको क्या पूछा है, the poet advice us to, क्या एडवाइस कर रही है, यस ये पूछा है हमको कि आप, आपको लिखना है कि the poet advice us to क्या एडवाइस कर रही है। ए थ्री में पूछा है pick out any writing rhyming word लिखना है, सिंपल है। Pick out an example of repetition, बस आपको एक रेपिटेशन भरा पिक आउट कर लेना है कोई भी वर्ड या फिर लाइन, बस आपको ईजी यहाँ पर पूछा गया है। अब आपको पढ़ते ही आपके दिमाग में लाइट जल जाएगा कि यस कुछ नहीं, सिंपल है, बस आपको यह पढ़ना है और यह आंसर आपको टिक मार्क करते करते रहना है। उसके बाद फटाक से आपको यहाँ पर लिख देना है इसके आंसर, सिंपल है, ये आप कर लेंगे। उसके बाद देखिए क्वेश्चन थ्री बी में ही आपको यहाँ पर poetic appreciation, read and read the poem and write an apprehension of the poem with the help of the following point. इस टाइप क्वेश्चन आपको आता ही है, कुछ आपको यहाँ पर टाइटल लिख लेना होता है, टाइटल कुछ भी दे दो कोई दिक्कत नहीं है, बस आपने कुछ ना कुछ इंग्लिश का वर्ड लिख देना चाहिए। Then one poet rhyme scheme, कुछ राइम स्कीम आनी चाहिए, फिगर ऑफ स्पीच आए अगर आपको लिखना आता है तो ठीक है, नहीं तो डोंट वरी। एंड आपको थीम सेंट्रल आइडिया भी उसमें आना चाहिए। तो बस आपको इसी टाइप यहाँ पर कुछ uh, मिला जुला के एक uh, दो से चार लाइन लगभग आपको तैयार कर देनी है, लगभग पाँच मार्क्स के लिए, तो थोड़ा ज़्यादा लाइन्स आप तैयार कर दीजिए, ठीक है। देन यहाँ पर देखिए नॉन टेक्सुअल पैसेज, ठीक है। नॉन टेक्सुअल पैसेज में आपको यहाँ पर क्या कुछ आएगा, सबसे पहले आपको एक्टिविटी पढ़ लेना है। यहाँ पर मैच द कॉलम दिया है, बट इसमें क्या दिया है ये भी आप पढ़ लीजिए कि इस टाइप आपको क्या दिया है, ग्रेट साधुस, इसके बाद क्या दिया है kinship with poor tribe people, ये सब कुछ पढ़ लेना है। उसके बाद ए टू पढ़िए कि आपको क्या पूछा है, arrange the following incidents in the order of the happening, बस आपको यह सब कुछ पढ़ लेना है, बस आपको ऑर्डर लगाना है। उसके बाद सेकंड यहाँ पर आपको मैच द कॉलम करना है, कुछ भी मैच द कॉलम करना है आपको, बट ये तभी आएगा जब आप पैसेज पढ़ेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ ओवरऑल एक्टिविटी दी है ए फोर में, use would and rewrite, would इस्तेमाल करिए फिर लिखिए। उसके बाद आपको यहाँ पर भी वॉइस के रिलेटेड चेंज द वॉइस, मैंने बोला आपको वॉइस बहुत इंपॉर्टेंट है, active voice, passive voice, direct indirect दोनों भी। उसके बाद ए फाइव में देखिए, in your opinion what are the quality qualities qualities that make people great social worker. अब देखिए जिनको इंग्लिश लिखना आता है सही प्रकार से वो लिख दीजिएगा, और जिनको नहीं आता वो भी पैराग्राफ में से कुछ भी उठा के लिख दिया तो भी आपको एक मार्क्स मिलेगा ही मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर ओवरऑल आपको क्वेश्चन फोर बी में समरी राइटिंग आता है, यह भी पाँच मार्क्स के लिए आता है, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है समरी राइटिंग करके। तो read the passage in question four A, जो आपको पैसेज दिया है वो आपने रीड किया ही होगा। रीड करते ही यहाँ पर write a brief summary of the text, brief लिखा होता है बट आपको यहाँ पर पाँच मार्क्स के लिए पूछा गया है, समरी जितना होता है उतना लिखेगा, नहीं तो लगभग तीन चार पाँच पेज लिख लिख रहे हो, कोई दिक्कत मतलब वह तो मतलब <laughs> आपको ओवरऑल इतना लिखना ही नहीं है। तो आपको टाइटल एक कुछ भी लिख दीजिए, बट आपको ब्रीफ समरी लिखना है वो समरी आप लिख दीजिए, बट ध्यान रहे ज़्यादा मत लिख दीजिएगा, ठीक है। आ, तो फाइनली पूरा पेपर हमने समझ लिया किस प्रकार आपको लिखना है, कौन कौन सी मिस्टेक नहीं करनी है। अब आती है यहाँ पर क्वेश्चन पेपर, ठीक है। क्वेश्चन पेपर के साथ साथ आपका आंसर पेपर, आंसर पीडीएफ, जैसे मैंने आपको बताया था कि आपको आंसर वाला पीडीएफ भी मिलेगा। तो आप देखिए यहाँ पर मैं इन शॉर्ट में आपको बता दूँ कि क्या कुछ यहाँ पर दे रखा है। जैसे कि सेक्शन वन है, सेक्शन वन में क्वेश्चन नंबर ए आपको जितने भी एक्टिविटी दिए हैं, देखिए वार के रिलेटेड जो को यहाँ पर आपको लिखना था वो सब कुछ दिया है। साथ में आपको यहाँ पर पूरे एक्टिविटी के आंसर दिए हैं। क्वेश्चन नंबर वन बी के बी के जो आंसर है वो आंसर आपको दिए है, एक्टिव वाइज पैसिव वाइज जो भी आपको पूछा गया था। साथ में आप देखिए यहाँ पर आपको आया था कि आपको ईयर दे रखे थे, इवेंट क्या कुछ हुई थी इस ईयर में वह भी आपको आएगा, ट्रू फॉल्स यानी कि सब कुछ आपको यहाँ पर दे रखा है। तो वह पूरा पीडीएफ आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। अब देखिए सबसे पहले तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स या फिर कमेंट बॉक्स में जो कुछ मिल रहा है लिंक, उस पर जाकर क्लिक करिए, चेक करिए, या फिर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगभग दो वेबसाइट का मैंने लिंक प्रोवाइड किया है। एक तो है अपनी जॉब डॉट कॉम, तो अपनी जॉब डॉट कॉम पर आप जाकर देखिए कि पीडीएफ वहाँ पर अवेलेबल है तो डाउनलोड कर लीजिए। और सेकंड मैं आपको बता दूँ, सेकंड है Zee news twenty four H dot com, but आपको स्पेलिंग सही से डालना है, Zee news twenty four H dot com, ठीक है। दोनों वेबसाइट है, उस पर जाकर चेकआउट करिए, वहाँ पर आपको ओवरऑल सभी पेपर इंग्लिश के साथ साथ अदर पेपर भी डाउनलोड करने को मिल जाएंगे, जो कि यह पेपर पीडीएफ भी वहाँ पर मिल जाएगा। अगर फिर भी नहीं मिला तो मैं बहुत ही जल्द टेलीग्राम पर अपलोड कर दूँगा। और मेरा जो टेंथ और ट्वेल्थ का WhatsApp Group है जिस पे हर एक छात्र अवेलेबल है, ज्वाइन किया हुआ है, वह ग्रुप आप ज्वाइन कर लीजिए, link available in description box, तो वहाँ पर भी आपको पीडीएफ बहुत जल्द प्रोवाइड किया जाएगा। सो डोंट वरी, पेपर किस टाइप लगा मुझे ज़रूर कमेंट कीजिएगा। और हाँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट पेपर है, आपको पूरा रट लेना है, पूरा आपको सॉल्व करके देखना है। Wish you all the best for your exam. और बहुत जल्द अलग अलग सब्जेक्ट के भी पेपर आने वाले हैं, बहुत जल्द टेंथ ट्वेल्थ बोर्ड के अलग अलग पेपर, अलग अलग सब्जेक्ट के पेपर आने वाला है। मेक श्योर आप अभी चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में आपको बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना है। और हाँ, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा।